असलिटी बनाने की सारी प्रक्रिया चार से छे महिने में पूरी कर ली जाती है और ये जो आप देख रहे हैं इनके गर्दन में इनको वहीं पे इन चीतों को लाने से पहले ही इनको नामिबिया पहुंचा दिया गया था और फिर इन्हें ये इसता अमाम जो कॉलर हैं आर को लगा कर ही इन्हें इन्हें लाया गया है रेडियो कॉलर है इन्हें और इनकी जो ट्रैकिंग है इनकी निगरानी वो हो सके रेडियो कॉलर के जरी और फिर इन्हें हम जैसे के बता रहे हैं कि इनको आईसोलेशन में रखा जाएगा और फिर इन्हें जंगलों में मुक्त किया जाएगा तो ये कुछ एहम बात हमने आपको बताएगी किस तरह से वहाँ पहने पुक्टा गया और फिर उनके बाद उनको जो तमाम रूल्स और रेगुलिशन्स हैं उनके जरीए इन आठों चीतों को भारत लाया गया है सतर साल पहले हमारे देश में बहुत सारी चीते हुआ करते थे लेकिन किनी न किनी वजहों से वह सारे विलुप्त होते चले गए कुछ अवैद शिकार शिकारियों के शिकार बन गए एक भी हमारे देश में चीता नहीं बचा लेकिन सरकार लगातार कई सालों से प्रयास कर रही थी कि हम जो हैं वो इन चीतों को वापस से एक बाद फिर से लाएं चुकि पारे स्थितिकी तंत्र भारत का भी बहुत बहतर है जैसे कि हमने कहा कि नामीविया के जो वग्यानिक थे कि इन तमाम चीतों को मद्द प्रदेश में जो कुनो नैशनल पार्क हैं वहां की जो इस्थिती है परिस्थिती है जलवायू है उसके हिसाब से छोड़ना ज़्यादा उचित होगा तो उसके बाद ही ये फैसला लिया गया और हमने आपको बताया कि इन तमाम चीतों के गर्दन में रिडियो कॉलर लगए हुए है ताकि इनको इनके मॉनिटरिंग की जा सकिए और विशेश हमने बताया कि आपको चिनूक हेलोकॉप्टर के जरीए इनको यहां पे लाया गया और प्रहारमन्ति मोदी आप देख सकते हैं इनको विशेश जो क्रेट्स थे उनको